हेलो एवरीवन, सो दोस्तों आज हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चन। तो ये पेपर है आपका 819 पोस्ट कोड का, जिसमें आपसे हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चन पूछे गए थे। एक से लेके 20 तक के जो क्वेश्चन है वो हिस्ट्री के क्वेश्चन है। इनको हम डिस्कस करेंगे और साथ में ये भी देखेंगे कि किस तरह से आने वाले एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ जो इनके आंसर है वो हम फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही आपको बताएंगे, ठीक है। यदि किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं, ठीक है। तो दोस्तों शुरू करते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है दोस्तों, पहले क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, इसमें पूछा गया आपसे क्वेश्चन कि सिंधु घाटी के लोग किसकी पूजा करते थे। तो इसका राइट आंसर तो आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग आप बात की जाए तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। मातृ देवी की ये पूजा करते थे, ठीक है। अब यहाँ से आपने ध्यान में रखना है। सिंधु घाटी सभ्यता का समय की बात की जाए तो 2500 बीसी से लेके 1700 बीसी तक का इसका समय है, ठीक है। और बात की जाए सिंधु सभ्यता के लोग किसकी उपासना करते थे, तो ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। ये भी मातृ देवी की उपासना करते थे, ये भी इसका आंसर भी मातृ देवी होगा। सिंधु सभ्यता की मुख्य फसलें, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि सिंधु सभ्यता की या सिंधु घाटी सभ्यता की मुख्य फसल कौन कौन सी थी, गेहूं और जौ थे, ये भी आपने ध्यान में रखना है। सिंधु घाटी सभ्यता के भवनों का निर्माण किस सामग्री से हुआ, पक्की पकी हुई मिट्टी की ईंटों से हुआ, और जिन्हें क्या कहा जाता था, टेराकोटा कहा जाता था, ठीक है। ये आपने ध्यान में रखना है। आगे है क्वेश्चन आपके पास दो नंबर पे है, ऋग्वेद कितने सूक्तों में से बना है। सूक्त की बात की जाए दोस्तों तो ऋग्वेद आपका ऑप्शन, इसका फाइनल आंसर की में ऑप्शन बी सही हो जाए, एक हजार अट्ठाईस सूक्तों से बना है, ठीक है। अब ऋग्वेद में एक सौ अट्ठाईस, एक हजार अट्ठाईस सूक्त है, दस मंडल है और दस हजार चार सौ बासठ क्या है, ऋचाएं हैं, ठीक है। ऋचाओं को जो पढ़ने वाले ऋषि थे उन्हें होरोतु कहा जाता था, ये भी आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। और अब यहाँ से आपने क्या ध्यान रखना है, जो तीसरा मंडल है आप जो ऋग्वेद में, उसमें गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है, ये आपने ध्यान रखना है। नौवें मंडल में क्या है, सोमदेव का उल्लेख मिलता है। दसवें मंडल की बात की जाए तो पुरुष, पुरुष सूक्त है, पुरुष सूक्त है, जिसमें चार वर्णों का जो वर्णन है, वर्ण है, उनका वर्णन मिलता है, ठीक है। जैसे वैश्य, शूद्र, ठीक है, ऐसे वर्णों का क्या जो उल्लेख किसमें मिलता है, आपके दसवें मंडल में मिलता है, ठीक है। ये भी आपने ध्यान में रखना है। और यदि बात की जाए और क्या यहाँ से ध्यान रखने वाली बात है, तो आपने एक हजार अट्ठाईस सूक्तों को ध्यान में रखना है, दस मंडलों को ध्यान में रखना है और दस हजार चार सौ बासठ ऋचाएं हैं, ठीक है। आगे आपके पास तीन नंबर में क्वेश्चन, तीन नंबर का क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का पालन पोषण किसने किया? गौतम बुद्ध का पालन पोषण किसने किया दोस्तों? तो इसका राइट आंसर तो आपका फाइनल आंसर की, की यदि बात की जाए तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, महाप्रजापति, ठीक है। महाप्रजापति गौतमी थी, इनका पूरा नाम ये था, ठीक है। इन्होंने इनका लालन पोषण किया। मतलब क्या हुआ कि माया देवी थी जो इनकी माता थी, जिन्होंने गौतम बुद्ध को जन्म दिया, इनकी क्या हुआ, सात दिन के बाद ही इनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। माया देवी की मृत्यु हुई, उसके बाद जो पालन पोषण है इसका, गौतम बुद्ध का इनका पालन पोषण वो किसने किया? वो गौतमी ने किया, महाराजा महाप्रजापति गौतमी ने किया, ठीक है। ये अपने ध्यान में रखना है। अब यहाँ से क्वेश्चन क्या क्या ध्यान में रखने हैं। बौद्ध धर्म के संस्थापक की संस्थापक की बात की जाए तो गौतम बुद्ध है। जन्म कहाँ हुआ? लुम्बिनी में हुआ। कब हुआ? पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ। बचपन का क्या नाम था इनका? सिद्धार्थ पूछा जा चुका है क्वेश्चन की बचपन का क्या नाम था बहुत गौतम बुद्ध का, ठीक है। तो सिद्धार्थ आपने ध्यान में रखना है। और बात की जाए इनकी मृत्यु हुई आपकी कुशीनगर में मृत्यु हुई और कब हुई? चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में। और जिसे बौद्ध ग्रंथों में क्या कहा गया? महापर परिनिर्वाण कहा गया बौद्ध ग्रंथों में, ठीक है। और जो बौद्ध की प्रथम संगति थी, सभा थी जिसे, वो राजगृह में हुई। कब हुई? चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में। और जो बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ उत्तर प्रदेश में दिया। और बौद्ध ग्रंथों में इसे क्या कहा गया? धर्म धर्म चक्र परिवर्तन कहा गया, ठीक है। ये आपने ध्यान में रखने यहाँ से क्वेश्चन आगे है, निम्न में से किस किसने जैन धर्म स्वीकार किया? किसने जैन धर्म स्वीकार किया? इनमें से किसने जैन धर्म को स्वीकार किया? यदि फाइनल आंसर की, की बात की जाए तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या किया? जैन धर्म को स्वीकार किया, ठीक है। यहाँ से तो आपका ये क्वेश्चन हो गया सही। जैन धर्म की संस्था की बात की जाए तो ऋषभदेव इसके संस्थापक है और प्रथम तीर्थंकर भी आपके ऋषभदेव ही है। और तेईसवें तीर्थंकर की बात की जाए, क्वेश्चन पूछा जा चुका है, पार्श्वनाथ है। और चौबीसवें बात की जाए तो आपका महावीर स्वामी थे चौबीसवें तीर्थंकर। और इनका जन्म हुआ कुंडल ग्राम में। बचपन का क्या नाम था इनका? वर्धमान इनका बचपन का नाम था, ठीक है। और जो आपकी जो बौद्ध धर्म था उसकी जो प्रथम संगति कब हुई? ये हुई मगध में, मगध में हुई दो सौ अठानवे ईस्वी पूर्व में, ठीक है। सॉरी दोस्तों, इसका मगध में नहीं, प्रथम बौद्ध संगति जैन की बात की जाए तो यहाँ से आपने क्या ध्यान में रखना है दो सौ अठानवे से। बिंदुसार की बात की जाए तो बिंदुसार का जो समय है वो दो सौ अठानवे ईस्वी पूर्व मगध की राजगद्दी पर बैठा है, ठीक है। और ये चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी है, ये आपने ध्यान में रखना है। यहाँ से जो बात की जाए इसका दूसरा नाम क्या था बिंदुसार का, तो ये आपने ध्यान में रखना है। बौद्ध संगीति के बारे में हम बता देते हैं आपको, इसका क्लियर कर ही देते हैं, ठीक है।
जैन जैन संगीति के बारे हम देख रहे थे। तो जैन की बात की जाए दोस्तों, प्रथम जो इसकी संगति हुई तीन सौ ईस्वी पूर्व में हुई, जैन की जो प्रथम सभा हुई, ठीक है, तीन सौ ईस्वी पूर्व में हुई। और बात की जाए पाटलिपुत्र स्थल था, पाटलिपुत्र में ही हुई और अध्यक्ष कौन थे? स्थूल स्थूलभद्र थे। द्वितीय की छठी शताब्दी में हुई, बलवी स्थान था जो गुजरात में है और क्षमा श्रवण इसके क्या थे? अध्यक्ष थे। तो ये आपने ध्यान रखना है। और बिंदुसार से आपने ध्यान में रखना है, चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी था और दो सौ अठानवे ईस्वी पूर्व में ये मगध की राजगद्दी पर बैठा। इनका दूसरा नाम क्या था? अमित्रघात के नाम से भी इन्हें जाना जाता बिंदुसार को, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य की बात की जाए, मौर्य वंश का संस्थापक था, ठीक है। चाल पुलकेशिन द्वितीय पुलकेशिन की बात की जाए, ये चालु चालुक्य वंश का एक क्या था? शासक था, ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। और आगे है पाँच नंबर, पाँच नंबर में कौन सा क्वेश्चन है? कौन सा शक शासक नहीं है? शक शासक कौन सा नहीं है? नहीं था। तो इसका राइट आंसर आपका फाइनल आंसर की, की बात कीजिए तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। मिंडार क्या था? आपका शक शासक नहीं था, ठीक है। आगे है कौन सा प्राचीन भारत में एक साम्राज्य नहीं था? साम्राज्य की बात की जाए तो कौन सा नहीं था? प्राचीन भारत से पूछा गया है तो सिक्स का आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, हम्पी, ठीक है। हम्पी हम्पी की बात की जाए तो विजयनगर की राजधानी हम्पी है, ठीक है, आपने ध्यान में रखना है। अवंती की बात की जाए, अवंती की राजधानी उज्जैन में है, ठीक है। और बात की जाए कौशल की कौशल की श्रावस्ती में राजधानी है, ठीक है, आपने ध्यान में। बस बस की बात की जाए तो बत्स की राजधानी है कौशाम्बी, ठीक है, जो वर्तमान में इलाहाबाद के आसपास उत्तर प्रदेश का क्षेत्र है, ठीक है, यह आपने ध्यान में रखना है। और आगे है क्वेश्चन आपका, भारत के किस क्षेत्र में सूफीवाद का फिरदौसी सिलसिला लोकप्रिय था? तो इसका राइट आंसर तो आपको फाइनल आंसर की में ऑप्शन डी सही हो जाएगा, बिहार, ठीक है। आगे है आपके पास एट नंबर पे क्वेश्चन, सातवाहन संबंधित है। सातवाहन की बात की जाए, इसके संस्थापक है सिमुक, छह साठ ईस्वी पूर्व में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। सातवाहन जो ये साम्राज्य वंश था, ठीक है। और बात की जाए सातवाहन की जो राजधानी थी वो थी गोदावरी नदी के किनारे स्थित थी इनकी राजधानी, ठीक है। और ये इसका राइट आंसर तो बन जाएगा आंध्र प्रदेश से संबंधित है, ठीक है। आगे है नौ नंबर, बाबर की पानीपत युद्ध में विजय का मुख्य कारण, मुख्य कारण क्या था इसमें? तुगलकनुमा पद्धति, मतलब कि तोपों का प्रयोग किया गया था, तो ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। पानीपत की प्रथम लड़ाई की बात की जाए तो 1526 ईस्वी में हुई, बाबर और लोदी के बीच में हुई। इसमें बाबर ने बाबर जीता, ठीक है, लोदी को हराया इसने, लो, बाबर ने लोदी को पराजित किया, ठीक है। आगे है किस गुरु ने, किस सिख गुरु ने अमृतसर शहर की नींव रखी? तो अमृतसर शहर की नींव किस गुरु ने रखी? टेन नंबर का जो क्वेश्चन है आपका, इसका राइट आंसर बनेगा आपका फाइनल आंसर की, की यदि बात की जाए तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, गुरु रामदास ने। तो जो आपका नाइन क्वेश्चन है, इसमें दो क्वेश्चनों को सही, दो ऑप्शनों को सही किया है दोस्तों। उसका सैन्य कौशल भी, ये वाला ऑप्शन भी सही किया गया है फाइनल आंसर की में, ये भी आपने ध्यान में रखना है, सैन्य कौशल था उसका, ठीक है। और ये हो गया इसका बी ऑप्शन सही हो गया। अब बात की जाए यहाँ से आपने ध्यान में क्या रखना है, अमृतसर की नींव रखी किसने, गुरु रामदास ने, कब रखी, पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी में, ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है। बात की जाए गुरु नानक, गुरु नानक पहले नंबर के क्या थे, सिख गुरु थे। जन्म इनका तलवंडी में हुआ, कब हुआ, चौदह सौ उनहत्तर में हुआ, ठीक है, ये भी आपने ध्यान में रखना है। गुरु रामदास आपके चौथे नंबर के गुरु थे। गुरु अर्जुन देव की बात की जाए पांचवें नंबर के गुरु थे और स्वर्ण मंदिर की नींव इन्होंने रखी, ठीक है। गुरु गोविंद सिंह की बात की जाए, इन्होंने खालसा पंथ सोलह सौ निन्यानवे में जो खालसा पंथ की स्थापना हुई थी, ठीक है, और ये दसवें गुरु थे सिखों के, खालसा पंथ की इन्होंने स्थापना की, ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है गुरु गोविंद सिंह ने। मीर जाफर का उत्तराधिकारी था। मीर जाफर की बात की जाए तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका फाइनल आंसर की, की यदि बात की जाए तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। मीर जाफर का जो उत्तराधिकारी कौन था, मीर कासिम था, ठीक है। अब हैदर अली की बात की जाए तो टीपू के पिता थे ये, मैसूर का शासक था ये, सतारह सौ इकसठ ईस्वी में मैसूर राज्य की स्थापना की इन्होंने, ठीक है। आगे है गांधार कला शैली किसके काल के दौरान विकसित हुई, गांधार, गांधार जो कला शैली थी आपकी वो किसके समय में विकसित हुई, तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, कुषाण के समय में ये विकसित हुई, ठीक है। अब यहाँ से आपने क्या क्या ध्यान में रखना है, शुंग वंश की बात की जाए, पुष्यमित्र शुंग ने इसकी स्थापना की, शुंग वंश की, कब की, एक सौ पचासी ईस्वी पूर्व में की। शक की बात कीजिए, मध्य एशिया के निवासी थे शक। मौर्य की बात की जाए, चंद्रगुप्त मौर्य ने इसकी स्थापना की, मौर्य वंश की, ठीक है। और बात की जाए कुषाण, कुषाण की बात की जाए तो कुषाण का जो प्रसिद्ध शासक था वह कनिष्क था। इसने राजधानी कहाँ बनाई, पेशावर में इसकी राजधानी बनाई कुषाण वंश की, ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना। फतेहपुर सीकरी की स्थापना किसने की, फतेहपुर सीकरी की स्थापना किसने की, तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका तेरह नंबर का ऑप्शन ए सही हो जाएगा, अकबर ने की, ठीक है। अकबर की बात की जाए, इनका समय पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ छप्पन से लेके सोलह सौ पाँच तक का इनका समय रहा, ठीक है। इन्हीं के समय में हल्दी घाटी का युद्ध होता है, ठीक है, पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हल्दी घाटी का युद्ध होता है। और जो तानसेन क्या था, अकबर का राजदरबारी था, ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है। अकबर का दरबारी था ये तानसेन, ये आपने ध्यान में रखना है। बाबर की बात की जाए, बाबर, बाबर की बात की जाए तो मुगल वंश के संस्थापक भी है, पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में मुगल वंश की स्थापना हुई, ठीक है। और बात की जाए जो आपका फतेहपुर सिकरी है, इसकी स्थापना पंद्रह में हुई, आगरा से छत्तीस किलोमीटर दूर है ये, और इसमें प्रवेश के दरबार के लिए जो अकबर ने बुलंद दरवाजा बनवाया। ये अकबर ने किसकी विजय के कारण बनाया? गुजरात की विजय के उपलक्ष्य में इन्होंने बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया। हुमायूं की बात की जाए 1530 से लेकर पंद्रह सौ छप्पन तक का जो समय था हुमायूं का था। इनके समय में चौसा का युद्ध होता है पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में, और शेरशाह सूरी को इन्होंने हराया, ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है। आगे है हुमायूं नामा लेखक कौन है? हुमायूं नामा के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर बनेगा आपका हुमायूं की जो सौतेली बहन थी गुलबदन बेगम, इसके लेखक थे, ठीक है। गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा लिखा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, चौदह का ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है। अब हाजी बेगम ने दिल्ली में हुमायूं का मकबरा बनाया, ये भी आपने ध्यान रखना। हाजी बेगम थी जो, इन्होंने दिल्ली में हुमायूं का मकबरा बनवाया, ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है। चंगेज खान था, चंगेज खान की बात की जाए पंद्रह नंबर में आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, मंगोल था ये एक चंगेज खान, ठीक है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। आगे है अल हिलाल समाचार पत्र किसके, किसने प्रारंभ किया? अल अल हिलाल समाचार पत्र किसने प्रारंभ किया? सोलह नंबर का जो आपका क्वेश्चन है इसमें राइट आंसर आपका अबुल कलाम आजाद ने ये पत्र प्रारंभ किया, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है। आगे है आपके पास इंकलाब जिंदाबाद नारा सर्वप्रथम किसके द्वारा दिया गया? इसका राइट आंसर बनेगा आपका सतारह का ऑप्शन डी सही हो जाएगा, भगत सिंह ने ये दिया, ठीक है नारा। अब यहाँ से आपने क्या क्या ध्यान में रखना है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, इकबाल का ये नारा है, ये आपने ध्यान में रखना है। दिल्ली चलो सुभाष चंद्र बोस का नारा है, और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये भी सुभाष चंद्र बोस का नारा है। स्वराज मेरा, स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये किसका है? आपका लोकमान्य तिलक, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक भी जिसे कहा जाता था, ठीक है। आप अगला है क्वेश्चन आपके पास, पिछड़े वर्गों का उत्थान किसका मुख्य कार्यक्रम था? तो इसका राइट आंसर आपका अठारह का ऑप्शन डी सही हो जाएगा, सत्यशोधक समाज। सत्यशोधक समाज की स्थापना की बात की जाए तो अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में इसकी स्थापना हुई, ज्योतिबा फुले ने इसकी स्थापना की, ठीक है। अब बात की जाए आर्य समाज, आर्य समाज की बात की जाए अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में दयानंद सरस्वती ने इसकी स्थापना की, ठीक है। रामकृष्ण मिशन की बात की जाए अठारह सौ सतानवे ईस्वी में विवेकानंद के द्वारा, स्वामी विवेकानंद के द्वारा कलकत्ता में इसकी स्थापना की गई। प्रार्थना समाज की बात की जाए तो केशवानंद, केशव चंद सेन के जो से प्रभावित होकर गोविंद रानाडे और आत्माराम पांडुरंग ने अठारह सौ सतासठ ईस्वी में प्रार्थना समाज की स्थापना की। अब बात की जाए आर्य समाज, दयानंद सरस्वती का एक नारा था वेदों की ओर लौटो, ये आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। किसका नारा था ये? वेदों की ओर लौटो, दयानंद सरस्वती का। आगे वल्लभ भाई पटेल का जन्म कहाँ हुआ? वल्लभ भाई पटेल का जन्म कहाँ हुआ? तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका उन्नीस का ऑप्शन डी सही हो जाएगा, नडी, नडियाद में, नडियाद में हुआ इनका जन्म, ठीक है।
आगे है लास्ट क्वेश्चन, रॉलेट एक्ट परिणाम था। रॉलेट एक्ट का क्या परिणाम था? इसका राइट आंसर बनेगा आपका ट्वेंटी का ऑप्शन बी सही हो जाएगा, अमृतसर में नरसंहार, ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। और काला कानून भी इसे कहा जाता था, नो नो ब, नहीं, नो वकील नो दलील, इसमें ऐसा एक एजेंडा था, इसमें कोई भी वकील बिना किसी भी का, कारणवश जेल में किया जाता था, ठीक है, इसे काला कानून भी कहा जाता है, ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये थे क्वेश्चन, क्वेश्चन हिस्ट्री के आपके क्वेश्चन कुछ जो हमने आपके साथ डिस्कस किए। किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।